नमस्कार दोस्तों, आज मैं बताऊंगी आपको कि वो कौन से भगवान हैं जिनकी पूजा में तुलसी नहीं चढ़ाते हैं। हमारे यहाँ देवी देवताओं की पूजा के लिए कई प्रकार की सामग्रियां चढ़ाई जाती हैं और तुलसी भी उन्हीं में से एक है। तुलसी को सबसे पवित्र पौधा माना गया है। वहीं आपको जानकर हैरानी होगी कि एक भगवान ऐसे भी हैं जिनको तुलसी के पत्ते नहीं चढ़ाए जाते। वो देवता है भगवान गणेश। एक बार की बात है, भगवान गणेश गंगा किनारे तपस्या कर रहे थे। उसी दौरान देवी तुलसी अपनी शादी की इच्छा मन में लिए यात्रा पर निकली। यात्रा के दौरान उनकी नजर गंगा किनारे तपस्या करते हुए भगवान गणेश पर पड़ी। भगवान गणेश एक सिंहासन पर बैठकर तपस्या कर रहे थे। उनके पूरे शरीर पर चंदन लगा था। उन्होंने जेवर पहने हुए थे और फूलों की माला पहनी हुई थी। भगवान गणेश को देखकर देवी तुलसी उनकी तरफ आकर्षित हो गई और उनके सामने शादी का प्रस्ताव रख दिया। देवी तुलसी द्वारा तपस्या भंग होने से भगवान गणेश गुस्से में आ गए और शादी का प्रस्ताव ठुकरा दिया। इस बात से देवी तुलसी को गुस्सा आ गया। उन्होंने भगवान गणेश को श्राप दिया कि उनकी दो शादियां होंगी, वो भी उनकी इच्छा के बिना। इससे भगवान गणेश और क्रोधित हो गए और उन्होंने भी देवी तुलसी को श्राप दिया कि उनकी शादी किसी असुर से होगी, यानी किसी राक्षस से होगी। यह सुनकर देवी तुलसी बहुत दुखी हुई और उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने भगवान गणेश से माफी मांगी। भगवान गणेश ने माफी को स्वीकार किया और कहा कि श्राप तो वापस नहीं लिया जा सकता, लेकिन तुम भगवान विष्णु और भगवान श्री कृष्ण की प्रिय बनोगी। भविष्य में तुम्हें पवित्र पौधे के रूप में पूजा जाएगा, लेकिन तुम्हें मेरी पूजा में शामिल नहीं किया जाएगा। इसलिए भगवान गणेश को तुलसी का पत्ता नहीं चढ़ाते हैं। बोलो गणेश भगवान की जय।